हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं संजीव स्वागत करता हूं अपने YouTube channel coin hub India में। दोस्तों जैसे आज आपको पता है, आपने थंबनेल देख लिया होगा कि वैल्यू ₹20,000। हाँ दोस्तों, वैल्यू बिल्कुल ठीक लिखी है। यूएनसी में आपके पास ये कॉइन मिल जाता है तो आपको ₹20,000 आसानी से मिल सकते हैं, ठीक है ना। आप कॉइन एग्जीबिशन में भी जाके बेच सकते हो। अगर आपके पास यूएनसी में है तो मैं भी उसको लेना चाहूँगा, पर आपको वीडियो सही से समझनी पड़ेगी कौन से कॉइन की बात कर रहा हूँ। ये Mule Coin है और जनरल सर्कुलेशन में घूम रहा है और एक कलेक्टर के हाथ में लग भी गया है, वो जनरल सर्कुलेशन से लगा है, ठीक है। जब भी मैं वीडियो बना के आपको अपडेट कर पा रहा हूँ कि ऐसे भी सिक्के आए हैं जो आप जनरल सर्कुलेशन से कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। बिल्कुल न्यू इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। मेरे ख्याल से मेरी पूरी गारंटी है कि अभी तक किसी भी youtuber ने इस पे वीडियो नहीं डाली होगी, ठीक है दोस्तों। अब बस थोड़ी बारीकी है, ये ज़रूर समझना आप। पहले आप जो ये कॉइन देख रहे हैं, तो वीडियो स्टार्ट कर रहा हूँ तो सुनिए आप, बिल्कुल ठीक से समझना दोस्तों, बहुत ज़्यादा समझने वाली बात है इसमें, ठीक है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए ये पहला कॉइन आप देख रहे हैं टेन रुपीज़ का। इसके मेटल की बात करें तो निकल ब्रॉन्ज है और वेट की बात करें तो साढ़े सात ग्राम का कॉइन है, ठीक है। थिकनेस इसकी वन पॉइंट सेवन एम एम है, शेप इसकी राउंड है, साइज़ इसका सत्ताईस एम एम है। अब ये दोस्तों आए थे अपने India में, ये देख लीजिए पहले आप। मेन जो खास बात बताने वाला हूँ, आप ये ऊपर देख रहे होगे इसमें दस लाइन है, ठीक है। रुपीज़ का जो सिंबल बना हुआ है टेन रुपीज़ के ऊपर, उसमें दस लाइन आपको दिख रही होगी। ये आए थे दो हज़ार ग्यारह से दो हज़ार उन्नीस तक, ठीक है। दो हज़ार ग्यारह से दो हज़ार उन्नीस तक आए हैं ये वाले दस लाइन वाले। अब एक बार आप पंद्रह लाइन वाले देखिए, ये देखिए पंद्रह लाइन वाले सिक्के आप देख पा रहे हैं। तो कई लोग बोलते थे ये फेक है, मगर ये ऐसे फेक नहीं होते, ये सब जेन्युइन करेंसी है जो भी चल रही है, ठीक है। ये पंद्रह लाइन वाला सिक्का है, पहले दे-, दस लाइन वाला दिखाया है। तो ये आए थे दो हज़ार दस से, सॉरी दोस्तों दो हज़ार आठ से दो हज़ार दस तक के बीच में आए हैं पंद्रह लाइन वाले सिक्के, ठीक है। अब आपने दोनों सिक्के देख लिए और जो मैंने डिटेल इन्फॉर्मेशन बताई है वो भी आपने सुन ली, ठीक है। दो हज़ार आठ से दो हज़ार दस तक आए हैं पंद्रह लाइन वाले और दो हज़ार ग्यारह से दो हज़ार उन्नीस तक आए हैं दस लाइन वाले। तो अब मैं आपको ख़ास इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, Mule Coin बताने वाला हूँ इसमें, जो आप भी उसको ढूंढ सकते हैं और आप भी पैसा कमा सकते हैं उससे, ठीक है ना। काफ़ी ज़्यादा रेयर और एक्सट्रीमली Rare coin में आता है वो। तो मैं आपको वो भी एक बार दिखा देता हूँ, एक बार देखिए, आपको देखने में समझ आती है कमी तो मुझे बताइए कि आप समझ गए थे और नहीं समझ आई तो आपको मैं समझा देता हूँ वीडियो में। ये वो Mule Coin है, इसको आप देख पा रहे हैं। तो इसमें दोस्तों आप समझ गए हैं तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि काफ़ी न्यू इन्फॉर्मेशन निकाल के लाया हूँ।
देखिए दोस्तों, जो 10 लाइन वाले सिक्के आए थे, मैंने आपको बताया था कि 2011 से 2019 तक आए हैं। तो इसमें आप दो, ये 10 लाइन वाला सिक्का देख रहे होंगे 2010 का है, ठीक है। ये Mule Coin हो गया 2010 में मुंबई मिंट की तरफ से दिख रहा है ये आपको सिक्का, ठीक है ना। ये एक Mule Coin है क्योंकि ऐसे जनरल सर्कुलेशन में Mule Coin ही आए हैं जो 2010 में आए हैं। आपके पास हैं तो आप मैच करिए, ये वाला सिक्का ही होना चाहिए 2010 का और 10 लाइन वाला, ठीक है। ये एरो के माध्यम से समझिए, ये लाइन ये वाली बता रहा हूँ मैं, ठीक है दोस्तों, क्योंकि 2010 में ऐसे सिक्के Mule Coin ही आए हैं जो भी आए हैं। ये देखिए आप एक बार सिंगल कॉइन देखिए, 10 लाइन आपको दिख रही होगी ऊपर, ठीक है, और रुपीज़ का सिंबल है, नीचे टेन रुपीज़ है। ये इसकी बैक साइड देख लीजिए, ऊपर भारत India लिखा हुआ है मगर मिटा हुआ है इसमें, क्योंकि ये जनरल सर्कुलेशन में घूम रहा था ये कॉइन, किसी कलेक्टर के हाथ में लग गया तो इसने इसको बेचने पे लगा दिया, ठीक है। तो ये ऐसे कॉइन जो होते हैं ये नीलामी ऑप्शन में ही बिकते हैं क्योंकि बहुत महंगे होते हैं ये कॉइन। मैंने आपको बताइए ये यूएनसी में होता तो इसकी 20,000 से भी ऊपर वैल्यू चली जाती, ठीक है दोस्तों। आपके पास हैं, आप ज़रूर ढूंढना। ऐसी इंफॉर्मेशन, फास्ट इंफॉर्मेशन आपको किसी और चैनल पे नहीं मिलेगी, ठीक है। वीडियो पसंद आई है तो अभी लाइक कर देना और मेरे चैनल पे पहली बार तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ऐसी इंफॉर्मेशन डेली बेसिस पे आपके लिए लाता हूँ मैं एक वीडियो, ठीक है। और दोस्तों वो अभी भी सीरीज़ चल रही है coin hub India हैशटैग वाली, आप हैशटैग coin hub India लिख के अपना सवाल पूछ सकते हैं। अगले कल की वीडियो में आपका अपडेट कर दिया जाएगा, इसी वीडियो के नीचे आप कमेंट कर देना, हैशटैग coin hub India जरूर लिखना, ठीक है। अब आप ये इसकी फुल इंफॉर्मेशन पढ़ सकते हैं। टेन रुपीज़ दो हज़ार दस मुंबई मिंट Mule Coin है, एक्सट्रीमली रेयर है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, पूरी डिटेल इसकी लिखी हुई है। इसमें 2011 आना था रिवर साइड, मगर आया 2010, ठीक है। इसमें 2010 की डाई use हुई है। बेचने के लिए लगाया हुआ है, मैंने बात की थी मगर इन्होंने वैल्यू बहुत ज़्यादा बताई जो मेरे बजट से बाहर थी, तो आप समझ सकते हो कि कितना ज़्यादा महंगा कॉइन होगा ये, ठीक है। अंदाज़ा मैंने आपको दे दिया, यूएनसी होता तो 20,000 रुपये से भी ऊपर होती वैल्यू। तो दोस्तों आपको वीडियो नहीं समझ आई तो आप ज़रूर इसको दोबारा से देखना, मैंने आपको क्या समझाया, ठीक है। 10 लाइन और 15 लाइन का खेल है इसमें पूरा, और जो आपको सन बताया मैंने उसको आप ठीक से देखिए एक बार दोबारा जाके, तभी आपको समझ आएगा कि आपके पास कोई रेयर और Mule Coin है या नहीं है, ठीक है ना। ऐसे कमेंट ना करना कि मेरे पास है सर, मेरे पास है, पहले आप मैच करिए मैं क्या बोल रहा हूँ। जब तक आप समझेंगे नहीं वीडियो को, नहीं समझ आएगा आपको कि आपके पास कौन सा कॉइन है कौन सा नहीं है। तो आप 2-3 बार वीडियो देखिए तभी आप समझोगे आप न्यू कलेक्टर हैं तो, ठीक है ना। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। Okay bye, take care.